हर मनुस अपने जीवन में खुशी एवन सुखी कलपना करता है वो खुश रहने के लिए ना जाने कितनी महरत ना जाने कितनी प्रयाज करता है परन्तु क्या हर मनुस अपने जीवन में खुश है क्या उसके जीवन में कोई पीड़ा नहीं है क्या वो अपने जीवन में अमेशा खुश रहता है नहीं है तो ये जानने के लिए बने रही है हमारे साथ वीडियो अंतर नमस्कार मैं हूँ राजीव और आप देख रहे हैं सक्सेल मौटिवेशन ऐसे ही एक लड़के की काहनी है वो लड़का अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है मैं मायूस रहता था वो लड़का एक दिन एक बाबा के पास गया और बाबा से बोला कि बाबा जी मैं बहुत दुखी रहता हूँ मेरे जीवन में कहीं भी सुख चैन नहीं है मैं अतना दुखी रहता हूं कि मुझे संसार की कोई भी चीज या कोई भी वस्तु मुझे अच्छी नहीं लगती है उस बाबा के पास एक फूल का बगीचा था जिसमें गुलाब के फूल थे और बाबा से कहता है कि बाबा जी कि मुझे वो फूल नहीं मिला जो आप चाहां रहते हैं बाबा ने बोला जैसा क्या हुआ तो लड़का बोला कि बाबा जब मैं उसमें कहा था तो मैं एक अच्छी फूल के तलास में कि ये ना ये अच्छा, ये ना ये अच्छा, ये छोटा, ये बड़ा, ये ऐसा ही वैसा है वह ऐसा करके मैं अपना पूरा वगीचा घूम गाम के आपके पास चलाया बिना फूल लिये तो वह वाबा उस लड़के से भूला कि मनुस अपने जीवन में बड़ी खुशी की तलास में छोटी-छोटी खुशीयों को उसके जीवन में आने के लिए वो ढूनता रहता है कि यह को उसे बड़ी खुशी मिला तभी उसे बहुत सारी खुशी होगी तभी उसे धन्त वर्त्राप्तbage यही एक मनुस का कारण है उसके दुखी रहने का इसलिए एक मनुस को अपने जीवन में खुश रहना है और जो व्यक्ति अपने जीवन में छोटी से छोटी खुशियों को मनाता है वही जीवन का अपने आनन्द ले पाता है और ऐसा जो व्यक्ति नहीं कर पाता है उसका जीवन दुखों से भरा होता है इसलिए मेरा मानना यही है कि एक मनुस को एक बड़ी खुशियों को नश्ट ना करता है ऐसा अगर आप करेंगे दो आपके जीवन में पीड़ा ही पीड़ा होगी आपके जीवन में दुखी दुख होगा जो इंसान अपनी छोटी खुशी से लेके बड़ी खुशी की कलपना करता है वही एक अच्छा मनुष से होता है इसलिए छोटी से छोटी खुसी हो या बड़ी से बड़ी खुसी हो अपनी बड़ी खुसी के चक्र में अपनी छोटी छोटी खुसी हो को नश्ट नहा करें क्योंकि छोटी खुसी छोटी होती है और बड़ी खुसी बड़ी होती है मजा बराबरी होता है जीवन में खुछ रहने का तरीका सब मत्र यही है कि अपनी जीवन में हर छोटी छोटी हासो छोटे से छोटे पल को इंज्वा करें जिसमें आपको आनद मिरता है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिलकुर ना भूला है मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक रखिये वाई बाई टेक केर